गुड मॉर्निंग आज हम लोग जो चैप्टर ले रहे हैं वो क्लास एट का है literature English literature chapter number three dusk तो इसके section A and section B के क्वेश्चन आंसर आज हम लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है according to the narrator whom does the dusk hour belong to narrator जो स्टोरी बता रहा है, उसको बोला गया है। और उनको बोल रहे हैं कि dusk आवर किसके लिए बिलोंग करता है? Dusk आवर मीन्स जो इवनिंग का टाइम होता है, जो शाम होने वाली होती है, सूरज ढल रहा होता है, एक पर्टिकुलर जिसको हम गोधूली भी बोलते हैं हिंदी में, उस टाइम को बोला जाता है। तो वो टाइम किसका होता है करके ये लोग पूछ रहे हैं। तो इसका आंसर है, उसमें दिया भी है क्वेश्चन टेक्स्ट में दिया है आपकी बुक में कि according to the narrator dusk hour belongs to the defeated person. Defeated person मतलब हारे हुए लोग जो होते हैं, जो लोग, वो लोग जो है इस तरह की शाम को पसंद करते हैं, जब उनको कोई पहचान नहीं पाता है तो वो बाहर निकलते हैं, सारे दिन घर में बैठे रहेंगे। शाम को इस तरह के जब अंधेरा होने वाला होता है तब वो वहाँ से बाहर निकलते हैं और कहीं पार्क में जाके अकेले में कहीं जाके बैठते हैं। तो इस तरह से बोला गया है according to the narrator dusk hour belongs to the defeated person. Question number two पे आते हैं। Compare and contrast the two people who sat on the bench with Norman Gortsby. Norman Gortsby जो नरेटर थे इसके, उनके साथ कौन बैठा था और, और उन दोनों को कंपेयर करिए करके। कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट मतलब दोनों में क्या क्या कॉन्ट्रास्ट था, दोनों किस तरह से अपोजिट थे एक दूसरे के साथ में। तो नॉर्मन गॉट्सबाई जो थे first sat with an elderly gentleman, जो एक डिफीटेड टाइप ऑफ पर्सन लग रहा था, whose cloth was shabby. The old man was looking defeated with little defiance. Defiance मतलब बहुत ही कम रेजिस्टेंस रह गया था उनके अंदर में। तो एक डिफीटेड पर्सन की तरह ओल्ड मैन जो थे वो पहले वहाँ बैठे थे। तो अब कंपेयर दूसरे, वो दूसरे आदमी के साथ जो आया था बाद में यंग मैन, वो कैसा था? वो young man was well dressed, very cheerful than the old man. तो वो एकदम एनर्जेटिक था पर्सन जो भी आया था वो यंग मैन, एंड अच्छी तरह ड्रेस था और बहुत चीयरफुल था। तो ये दोनों में ये कंपैरिजन था। Question number three, what prove to be weak point in the young man, young man have in the story. तो जब यंग मैन ने स्टोरी सुनाई थी कि वो रास्ता भूल गया, वो पहले शॉपिंग करने गया, उसने कुछ सोप खरीदा और कुछ कुछ इधर उधर कुछ सामान शॉप्स में गया, एंड then बाद में जब जाने को हुआ तो वो रास्ता भूल गया और उसको होटल का नाम भी पता नहीं था, एड्रेस भी पता नहीं था। तो ये स्टोरी सुनाई, तो उस स्टोरी में क्या वीक पॉइंट था? तो weak point in the young man story was that he was not able to produce soap as a proof. तो जो प्रूफ उसने स्टोरी में डाला था कि मैंने सोप ख़रीदा, तो वो जब सोप की बात आई कि भाई सोप किधर है दिखाओ, तो वो प्रोड्यूस नहीं कर पाया। तो ये एक उनके लिए वीक पॉइंट हो गया था स्टोरी का।
Luck thing have luck thing you are finding you finding it, what luck did the young man have in the story. तो लक थिंग जो थी एक तो बेसिकली सोप ही था कि सोप मिल गया तो प्रूफ हो गया कि हाँ ये स्टोरी जो उन्होंने सुनाई थी यंग मैन ने वो करेक्ट है करके। Okay, the narrator found the one soap near the bench which he thought, दो लिखा है but he thought T H O U G S T आएगा, belongs to the young man. It became lucky for the young man as a proof for his story. तो बेसिकली ये इसी तरह था कि लकी थिंग जो थी वो सोप था और वो उसकी स्टोरी में एकदम फिट बैठ गया, क्योंकि जैसे ही वो उसको सोप उनको मिला नरेटर को कि नीचे पड़ा हुआ मिला था बेंच के नीचे, तो उनको लगा कि ये स्टोरी एकदम ठीक है, तो वो एक लकी थिंग था यंग मैन के लिए। अब बी पार्ट आता है, बी पार्ट के क्वेश्चन देखिए। The young man turn to him with a look of disarming frankness which put him instantly on his guard. तो ये एक रेफरेंस दिया हुआ है कि जो इसमें से स्टोरी में से निकाल के किया है। अब इसमें से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, to whom did the young man turn. तो ये क्वेश्चन यहाँ पे भी लिखे हैं, to whom did the young man turn. तो किसकी तरफ यंग मैन किसकी तरफ हुआ, तो जो नरेटर जो अपना राइटर था उसकी तरफ हुआ। The young man turn towards Norman Gortsby who is the narrator of the story. B part आता है इसका, what did the young man say to him. Young man ने उसको क्या बोला। The young man said you would not be in good temper if you were in the fix I am in. I have done the silliest things I have done in my life. तो यंग मैन ने इसके बाद में जब ये बोला, उसने फ्रैंकनेस की जो बात हो रही थी उसके बाद जो बोला ये यंग मैन ने बोला था you would not be in a good temper. पहले उसने बोला था ओल्ड मैन ने, सॉरी नरेटर ने उसको बोला था कि you are you are seems to be in not in good temper. तो उसका रिप्लाई उसने ये दिया, you would not be in good temper if you are in the fix I mean, जो जिस जिस मुसीबत में मैं पड़ गया हूँ उस मुसीबत में अगर तुम होते तो तुम भी, तुम्हारा टेम्पर, तुम्हारा गुस्सा भी अच्छा नहीं रहता। हाँ, मैंने एकदम सीरियस काम किया है जो मैंने लाइफ में कभी नहीं किया था। अब सी पार्ट आता है, डिस्क्राइब द यंग मैन, कैसा था। The young man was fairly well dress and more cheerful. अब बेसिकली वो जो था एकदम हड़ाबड़ी में आया था और हड़ाबड़ी में आके बैठ गया था। तो बेसिकली इसको डिस्क्राइब करना है तो was well dress and was cheerful. Why do you think the look of disarming frankness put the person on his guard?
Okay, D part. The look of disarming frankness put the person on his guard because he does not know how the other person will react towards his frank behavior. Because उसने जब यंग मैन एकदम से आके बैठा तो नरेटर ने एकदम से पूछ लिया, आप तुम एकदम कुछ अच्छे टेम्पर में नहीं दिख रहे हो। तो ये इतनी फ्रैंकनेस उसको अच्छी नहीं लगी यंग मैन को। तो उसने उसने ऐसे लुक दिए उसको कि डिसआर्मिंग फ्रैंकनेस वाले लुक दिए, मतलब उसकी जो फ्रैंकनेस थी ये इसको अच्छी नहीं लगी और उसने उस लुक से अपने बताया। अब वो फिर उसमें गार्ड में क्यों हो गया नरेटर एकदम पीछे क्यों हट गया उसकी, जब उसने ऐसे लुक दिए तो उसको ऐसे ही लगा कि मेरी फ्रैंकनेस इसको अच्छी नहीं लगी, तो इसने आगे कुछ बोला नहीं और उसका वेट करता रहा। जब वो यंग मैन अगेन बोला तब इसने आगे जाके बोला। तो ऑन his guard मतलब वो अगेन कुछ अगेन कुछ बोला नहीं, उसके रेस्पॉन्स का वेट किया। अब इसी का क्वेश्चन बी का क्वेश्चन नंबर टू है, it's a lesson to me not to be clever in judging by circumstances. तो ये नरेटर ने बोला था। Speaker name the speaker, the name speaker is Norman Gortsby जो नरेटर है। B, whom did the speaker जज, जो स्पीकर किसको जज कर रहा था? The speaker जज the young man. Did the judgement turn out to be correct? No, his judgement was ultimately not correct. मतलब जब वो उसने एक, एक बार तो बिलीव कर लिया था, जब सोप मिल गया था तो उसने बिलीव कर लिया था कि हाँ जो स्टोरी बना बताई है उसने करेक्ट है। बट अल्टीमेटली जब वो ओल्ड मैन वो अपने सोप को सर्च करते हुए आया तो मालूम पड़ा कि ये जो सोप है वो यंग मैन का नहीं है, इस ओल्ड मैन का है। तो वो यंग मैन की स्टोरी अगेन गलत हो गई। अब बट इसने इसको बिलीव कर लिया, तो अल्टीमेटली उसका जजमेंट जो था उसकी स्टोरी को बिलीव करने का गलत था। Now what lesson did the speaker ultimately learn? तो पूरी स्टोरी ख़त्म होने के बाद में स्पीकर को क्या लेसन लर्न करना चाहिए? अब क्या लेसन लर्न करना चाहिए इसमें नहीं दिया गया, बट आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। इस पर इस the speaker learn that one should not take decision without finding all the facts and truth of the story. जब तक आपको सारे फैक्ट्स और पूरी स्टोरी का ट्रुथ नहीं पता हो, आप किसी पे बिलीव मत करिए। इस तरह से कि एक हम बता सकते हैं। सो, ये क्लास एट का चैप्टर था डस्क, उसके क्वेश्चन आंसर हमने लिए। So thank you for watching this video, thank you very much.